तो वीडियो को लाइक बनता है, चैनल को सब्सक्राइब बनता है। जो हमने एक सीरीज हमने शुरू किया है, तू बनेगा टॉपर और तेरे को टॉपर मैं बनाऊंगा। कैसे? सिर्फ तू देखता रहे और चैनल को देखता रहे, सब्सक्राइब करता रहे, वीडियोस देखता रहे, है ना। ठीक है, ये पीडीएफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी, कोई इसका एक रुपया भी देने की जरूरत नहीं है। कहाँ पे मिलेगी सब कुछ मैं बताऊंगा, सिर्फ वीडियो को बने रहिए, देखते रहिए, है ना। चलो अब देखो, इसको ना मैंने टोटल 16 दिन में डिवाइड किया है। तो एज आप इसको practice papers, daily practice papers के फॉर्मेट में भी इसको यूज कर सकते हो। जैसे कि आप देखो, डे वन टेस्ट वन, बायोलॉजी का चैप्टर वन पांच सवाल, physics का चैप्टर वन पांच सवाल, केमिस्ट्री का चैप्टर वन पांच सवाल, चैप्टर वन के सभी सब्जेक्ट पे पांच पांच सवाल। दूसरा डे टू बायोलॉजी का अगेन चैप्टर वन, मैं हर एक चीज आपको दिखाने वाला हूँ। ये टोटल 16 दिन 16 टेस्ट है ये, और ये सवाल कम से कम 200 के आसपास सवाल है जो कि आईएमपी है, मोस्ट एक्सपेक्टेड है, और इसको अगर करेंगे तो डेफिनेटली आपका स्कोर बढ़ने वाला है, है ना। अब कुछ स्टूडेंट्स बोलेंगे सर इस सवाल के चांसेस कितने आने के? आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये सब पीवाईक्यू क्वेश्चंस है। एज इट इज सवाल पूछे जाएंगे ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन कंसेप्ट हाँ ऐसे ही होंगे, क्योंकि कंसेप्ट तो रिपीट होगा, सिलेबस लिमिटेड है हमारे पास, बोर्ड एग्जाम को उसमें से ही पूछना है। तो ये मैं आपको पहले टेस्ट के बारे में थोड़ा सा दिखा देता हूँ। अगर टेस्ट पसंद आती है, वीडियो आता है पसंद, तो लाइक तो बनता ही यार, है ना। चलो देखो, ये आपकी टेस्ट वन, थोड़ा इसको जूम आउट करते हैं, ठीक है। देखो बायोलॉजी में आपको दिख रहा है, इधर क्या दिख रहा है, बायोलॉजी। और बायोलॉजी में ना चैप्टर आपको दिख रहा है, ये बायोलॉजी चैप्टर वन, देखो physics चैप्टर वन और केमिस्ट्री चैप्टर वन, हर एक टेस्ट में ऐसे आपको चैप्टर दिख जाएंगे। पहले पेज पे पहले चैप्टर के सारे सब्जेक्ट के पांच पांच सवाल। ये देखो, पहला सवाल, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, तो पांच सवाल बायोलॉजी के पहले चैप्टर से। उसके आगे वो कब पूछे गए उनके डेट्स भी दिए गए हैं। physics में भी वैसा ही है, पांच सवाल पहले पेज पे पहले चैप्टर के, और आगे कब पूछे गए वो भी है। तो इन पांच पांच सवाल को आप डेली सॉल्व कर सकते हो, या फिर आप जैसे आपका शेड्यूल है उस प्रकार से आप उसको सॉल्व कर सकते हो। टेंशन लेने की कोई ज़रूरत है नहीं, सिर्फ इसकी आप प्रैक्टिस करिए ज़्यादा से ज़्यादा। उसके बाद आप नीचे आइए तो केमिस्ट्री में भी वैसा ही देखो, एक दो तीन चार पाँच, पाँच सवाल, और आगे कब पूछे गए उन्नीस सोलह उन्नीस, और ये ऐसे सवाल है जो हमने खुद पिकअप किया है कि ये आने के चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। तो ये आपको प्रैक्टिस करना है। डे टू में भी वैसा ही है, चैप्टर टू के पाँच पाँच सवाल, all subject physics chemistry bio. Day three में चैप्टर थ्री के पाँच पाँच सवाल, चैप्टर थ्री physics का भी, केमिस्ट्री का भी, बायो का भी। तो इतना सारा स्टडी मटेरियल और इतना ज़्यादा मेहनत की है सिर्फ आपके लिए, और हम आपके लिए मेहनत करते रहेंगे। तो ये पीडीएफ आपको कहाँ पे मिलेगा चलिए बता देता हूँ, है ना। देखो आगे आप जैसे जाओगे चैप्टर नाइन पे मिलेगा, चैप्टर टेन पे मिलेगा, चैप्टर इलेवन पे, चैप्टर ट्वेल्व पे, चैप्टर थर्टीन पे, चैप्टर फिफ्टीन, सिक्सटीन। अब डे सिक्सटीन बनता ही नहीं, अगर बायो का लेते सिर्फ तो डे पंद्रह तक ही होता ना, क्योंकि बायो में पंद्रह ही चैप्टर है। लेकिन physics केमिस्ट्री में सोलह सोलह चैप्टर होने के कारण हमने ये डे सिक्सटीन तक इसको कंटिन्यू किया है। आप ऐसा भी कर सकते हो कि पहले आप क्या करो, बायो के पांच पांच सवाल सोलह दिन तक सॉल्व करो, बायो के खत्म होने के बाद physics के पांच पांच सवाल आप सोलह दिन तक सॉल्व करो। उसके बाद आप केमिस्ट्री के पांच पांच सवाल सोलह दिन तक सॉल्व करो। ऐसे भी आप कर सकते हो, जो कि आपका लगभग पचास दिन में फिर आपका ये पूरा पढ़ाई हो जाएगा, मतलब क्वेश्चन का प्रैक्टिस हो जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? हाँ, तो ये आपको कहाँ पे मिलेंगे वो एक लास्ट में आपको बता दे रहा हूँ। देखो सबसे पहले डाउनलोड करना है आपको Biostudy App, डिस्क्रिप्शन में ऐप की लिंक है। उसके बाद आपको ऐसे थ्री डॉट मिलेंगे लेफ्ट कॉर्नर में ऐप की, उधर क्लिक करेंगे तो उधर एक फ्री मटेरियल करके ऑप्शन होगा, उसमें जाइए, उधर आपको एक फोल्डर दिख जाएगा, class twelfth chapter wise questions, physics chemistry biology PDF, और वो पीडीएफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। अभी के अभी जाइए, ऐप को डाउनलोड करिए और साथ ही साथ फ्री मटेरियल में और भी सारी चीज़ें हैं उसको भी आप देखिए, उसका फायदा उठाइए और class 12 में अच्छा स्कोर करिए। मैं आपके साथ हूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.